हेलो हाय, कैसे हैं आप? I think सब लोग अच्छे होंगे। तो आज की क्लास बहुत ही इम्पोर्टेंट क्लास है क्योंकि आज ही आज एक बिग अनाउंसमेंट है। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि बुक की कॉस्ट में करें सीपीसीटी और एएसआई की कंप्लीट तैयारी, यानी bsi academy लेके आया है सीपीसीटी और एएसआई की जो कंप्लीट प्रिपरेशन है वो हम कराएंगे एक बुक की कॉस्ट में। कैसे आप कर सकते हो, इसके लिए आप हमें व्हाट्सएप, जो व्हाट्सएप नंबर है उस व्हाट्सएप नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। जो भी इंफॉर्मेशन है आप वहाँ पे, जो भी डाउट है आप वहाँ पे पूछिए, उसका रिप्लाई बाकायदा दिया जाएगा। ठीक है, चलिए, तो जैसा कि बिग अनाउंसमेंट है, इसके अलावा इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें मिलेंगी सीपीसीटी और एएसआई के मॉड्यूल में, वो सारी चीज़ें हम बताएंगे। लेकिन इस आ, क्लास को स्टार्ट करने से पहले पहले उन स्टूडेंट को, जो स्टूडेंट नए हैं, जो स्टूडेंट फ्रेशर हैं, ठीक है, वो उनको पता होना चाहिए कि सीपीसीटी और एएसआई का सिलेबस क्या है, हमें आखिर पढ़ना क्या-क्या है, वो चीज़ें पता होगी तो हम उस चीज़ को कवर कर लेंगे। Then उसके बाद देखेंगे हम इस बुक की कॉस्ट वाले मॉड्यूल में क्या-क्या चीज़ें आपको देने वाले हैं, क्योंकि सभी को पता है कि वर्ल्ड लेवल पर एक पैंडेमिक चल रहा है, उस पैंडेमिक से हर एक इंडिविजुअल पर्सन को इन्फेक्ट किया है कहीं ना कहीं, तो कहीं ना किसी भी फॉर्म में किया हो वो, ठीक है। तो उसी बात को ध्यान में रखते हुए सब, जब सभी के साथ प्रॉब्लम है तो bsi academy ने एक चीज़ आपकी कहीं ना कहीं, देखो सभी लोग कहीं ना कहीं जो संपन्न है वो कहीं ना कहीं हेल्प कर रहे हैं, तो हम जिस हम जिस दिशा में हेल्प कर सकते थे, थे तो वही चीज़ हमने स्टार्ट की है। यानी स्टूडेंट को हमें हेल्प करना है, कैसे करना है वो अपने लक्ष्य तक पहुंच जाएं, कहीं ना कहीं जॉब लेकर खुद सिक्योर हों, साथ ही साथ अपनी फैमिली को भी सिक्योर कर लें। ठीक है, तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए bsi academy लेके आया है सीपीसीटी और एएसआई की कंप्लीट तैयारी एक बुक की कॉस्ट में। ठीक है, कैसे करोगे ये हम आगे बताएंगे। चलिए, तो पहले हम सीपीसीटी और एएसआई का कंप्लीट सिलेबस चेकआउट कर लेते हैं कि सिलेबस आपको क्या-क्या, जो ऑफिशियल सिलेबस है उसको चेकआउट कर लेते हैं। तो अगर हम सीपीसीटी के डिटेल सिलेबस की बात करें तो जैसा आप सभी को पता है कि सीपीसीटी का पेपर दो पैटर्न में होता है, एक तो आपका टाइपिंग होती है, एक आपका एमसीक्यू एमसीक्यू पार्ट रहता है, ठीक है ना। वो दोनों पार्ट आपके लिए क्वालिफाई होना कंपलसरी है। ठीक है, ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं, ये आपको पता ही होंगी, नहीं पता है तो जो सीपीसीटी का इंट्रोड्यूस वीडियो है आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। ये आपका कंप्लीट सीपीसीटी का सिलेबस है। जैसे फर्स्ट जो यूनिट है वो आपकी कंप्यूटर सिस्टम पे हैं, जितने भी जैसे इनपुट डिवाइस हैं, मेमोरीज़ हैं, यूएसबी है, एलसीडी है, जितनी भी डिवाइसेस हैं उन सारी डिवाइसेस के बारे में इस यूनिट में आपको पढ़ना है। देन कंप्यूटर फंडामेंटल जो भी है वो सारी इसी यूनिट में आता है, ठीक है। देन उसके बाद सेकंड आपका क्या है, कंप्यूटर की अवेयरनेस है, जिसमें आपका कंप्यूटर जैसे सॉफ्टवेयर हो गए कंप्यूटर के, चाहे वो ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, ठीक है ना, ऑपरेटिंग सिस्टम में आपके विंडो, लाइनक्स, डॉस, इन सब पे क्वेश्चन आता है। मेमोरी यूनिट इसी यूनिट में है, ठीक है। इसके अलावा कंप्यूटर के जो लैंग्वेज है, चाहे असेंबली लैंग्वेज हो, मशीन हो या फिर हाई हो, वो इसी यूनिट में आपको पढ़ना है, ठीक है। देन थर्ड जो हमारा है, जो सेकंड यूनिट है, इसकी सेकंड यूनिट का नेम है जनरल बेसिक कंप्यूटर ऑपरेटिंग, यानी बेसिक कंप्यूटर का जो ऑपरेटिंग है उन सारे जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम में बूटिंग होता है, आईपी एड्रेस में जो फंक्शनिंग होती है वो इस यूनिट में आता है, सॉफ्टवेयर में जो एरर्स आते हैं, जो वर्क्स आते हैं वो इस यूनिट में आपको पढ़ना है। देन उसके बाद कंप्यूटर की जो जैसे कंप्यूटर का जो फाइल एक्सटेंशन और फुल फॉर्म है वो इस यूनिट में आ जाएंगे, ठीक है। तो ये आपको ज़रूरी नहीं कि किस यूनिट में से क्या पढ़ना है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि आखिर हमारा CPCT का ऑफिशियल सिलेबस क्या है, ठीक है। देन थर्ड नंबर पर जो यूनिट है वो है आपकी proficiency in general IT skill. IT skill की जो जनरल इंफॉर्मेशन <clears throat> उनके बारे में आपको पता होना चाहिए, जैसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या है, इंटरनेट में कोई भी टर्म कैसे प्रॉपर तरीके से वर्क करता है, या फिर जो आपकी स्प्रेडशीट प्रोग्राम या प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है उनके फाइल को आप कैसे शेयर कर सकते हो या फिर दूसरे डेटा के साथ कैसे एम्बेड कर सकते हो, वो सारी चीज़ें आपको इस यूनिट में पढ़ना है, ठीक है। अगर आगे आगे हम बात करें तो आगे आपकी ये तो हो गया कंप्यूटर का कंप्लीट सिलेबस। देन कंप्यूटर के आपको जैसा आप सभी को पता है कि 52 क्वेश्चन आते हैं, देन 23 पार्ट रहता है नेक्स्ट नेक्स्ट आपके पार्ट से, जैसे फाइव क्वेश्चन आपके आरसी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन से आते हैं, then six question mathematical reasoning and aptitude से आते हैं, सिक्स और सॉरी मैथमेटिकल से सिक्स आते हैं और रीजनिंग से सिक्स आते हैं। देन सिक्स क्वेश्चन रहते हैं आपके जनरल अवेयरनेस से, जिनमें जनरल क्वेश्चन रहते हैं। तो ये मेन अगर आप ध्यान से देखोगे CPCT में मेन आपका है कंप्यूटर। अगर आपने 52 नंबर का कंप्यूटर कर लिया, जैसा आप सभी को पता है 38 मार्क्स आपको पासिंग चाहिए, 52 आपके कंप्यूटर, तो यानी आप कंप्यूटर पढ़ लेते हो तो आप कहीं ना कहीं इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर जाओगे। और बाद में रही बात परसेंटेज की, तो परसेंटेज आप इंक्रीज़ कहाँ से कर सकते हो, जैसे आप आरसी के फाइव क्वेश्चन में आपका एफर्ट लगा सकते हो, आप मैथ्स ऐसा तो है नहीं आप CPCT अकेले इसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, ये तो आपका सर्टिफिकेट एग्ज़ाम है। इसके अलावा जिस मेन एग्ज़ाम उसके जिससे आपकी जॉब लगी उसकी भी आप प्रिपरेशन कर रहे हो, तो उसमें कहीं ना कहीं आपका मैथमेटिकल और रीजनिंग दोनों का पार्ट आता है, जनरल अवेयरनेस का भी पार्ट आता है। तो वहाँ से सिक्स सिक्स पार्ट में से अगर आप हाफ भी ले आते हो ना तो आपका कहीं ना कहीं परसेंटेज इंक्रीज़ होगा। वही आपकी जो परसेंट जब CPCT का स्कोर कार्ड जब आपका मेरिट लगेगी ना, वहाँ पे वो परसेंटेज आपका कहीं ना कहीं हेल्प रहेगा। तो CPCT क्वालिफाई पे आप ध्यान दीजिए, लेकिन साथ ही साथ में परसेंटेज इंक्रीज़ पे भी ध्यान देना आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। ये तो हो गया आपका फर्स्ट पार्ट का सिलेबस। देन अगर सेकंड पार्ट के सिलेबस की बात करें तो वहाँ पे आपका क्या रहता है, जो सी, जो टाइपिंग स्किल है वो चेक की जाती है। टाइपिंग आपका इंग्लिश रहती है और हिंदी रहती है, जैसा आप सभी को पता है। इंग्लिश में जो मिनिमम है, जो पासिंग है वो थर्टी वर्ड पर मिनट है और हिंदी में ट्वेंटी वर्ड पर मिनट है। अगर आपकी स्पीड आगे इंक्रीज़ करती है तो कहीं ना कहीं परसेंटेज ग्रोथ होता है। तो परसेंटेज मैं फिर कह रहा हूँ CPCT में आप क्वालिफाइंग पे ध्यान दीजिए, लेकिन साथ ही साथ में अगर आप परसेंटेज ग्रोथ पे ध्यान देंगे तो अब वो आपके लिए कहीं ना कहीं लाइफ जो आगे एग्ज़ाम जब आप क्वालिफाई कर जाओगे तो वहाँ पे आपको, क्योंकि आप सभी को पता है कि CPCT के डे बाय डे एग्ज़ाम होते रहे हैं, तो स्टूडेंट का जो लिस्टिंग है CPCT जिन्होंने स्कोर कार्ड एक्वायर किया है उनकी लिस्टिंग कहीं ना कहीं बढ़ गई, क्योंकि वैकेंसी तो आई नहीं है। तो वो अब वहाँ से आपका जो कहीं ना कहीं मेरिट होगा तो वो आपके लिए परसेंटेज ग्रोथ कहीं ना कहीं हेल्प रहेगा, ठीक है। तो ये हो गया CPCT का डिटेल सिलेबस के बारे में। अब हम बात करते हैं ASI का जो ASI STENO और जो MP M P S I steno और ASI LDC वाला जो सिलेबस है उसके कंप्यूटर सिलेबस को हम चेकआउट कर लेते हैं। और बाकी सिलेबस आप सभी को पता है, नहीं पता है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं उसका भी सिलेबस आपके सामने इंट्रोड्यूस करूंगा। चलिए, तो कंप्यूटर के जो फर्स्ट यूनिट है आप सभी को पता है कि ASI और स्टेनो में आपके 40 क्वेश्चन आते हैं, 40 क्वेश्चन आते हैं 100 में से, ठीक है। जिसमें से फर्स्ट यूनिट है आपकी processor and memory, then second आपकी डेटाबेस मैनेजमेंट, इसका बहुत बड़ा रोल रहता है क्योंकि इस पर बहुत ही अच्छे क्वेश्चन आते हैं। देन थर्ड यूनिट है कंप्यूटर लैंग्वेज, फोर्थ यूनिट है आपकी लैंग्वेजेस, फिफ्थ है आपकी इंटरनेट और इंटरनेट की जितनी भी वर्किंग है, जितने भी टर्म्स हैं वो सारे टर्म्स इसी में आते हैं। नेक्स्ट आपका ऑपरेटिंग सिस्टम जिसमें विंडो 2003 से 2007 आती है और विंडो XP के बारे में पूछा जाता है। और लास्ट है आपका माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस आपका 2007, ये पुराना सिलेबस है, 2017 से अपडेट ही नहीं हुआ है। तो आप सभी को पता है CPCT में जो MS ऑफिस के क्वेश्चन आते हैं 2016 से आते हैं, तो कहीं ना कहीं 2000 जो ऑफिस का वर्जन है वो 2016 तक आपको कवर करके चलना है।
और अगर आप हमारे चैनल पर जाके देखोगे तो हमने ऑफिस के सारे वर्जन पढ़ाए। मैंने ये भी पढ़ाया है कि अगर आपके पास 2007 से लेके कोई भी वर्जन है, आप किसी एक वर्जन को पढ़िए और बाकी सारे वर्जन के क्वेश्चन कैसे करते हैं वो सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी कहीं ना कहीं आपको करा चुका हूँ। आप जाके जो लिस्ट है, वीडियो की लिस्ट, वहाँ पे चेकआउट करोगे तो वीडियो आपको मिल जाएगा। नहीं मिलता है तो आप व्हाट्सएप करिए, वहाँ पे मैं आपको वो लिंक सेंड कर दूँगा। अब बात आती है कि bsi academy ने जो स्पेशल अनाउंसमेंट किया है उस कोर्स में आपको क्या-क्या चीज़ें मिलने वाली। इन दोनों का सिलेबस हम कंप्लीट कवर कराएंगे। जैसे एम एस ऑफिस हम 2019 का पढ़ेंगे, बिल्कुल लेटेस्ट पढ़ेंगे, फाइल एंड फुल फॉर्म पढ़ेंगे, आपकी पेरिफेरल डिवाइसेस पढ़ेंगे, मेमोरी पढ़ेंगे, आपके ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ेंगे। ऑपरेटिंग सिस्टम में विंडोज़, लाइनक्स, डॉस, यूनिक्स, इन सारे ऑपरेटिंग सिस्टम को कवर करेंगे। सॉफ्टवेयर में हम आपके आ, सा, सारे सॉफ्टवेयर पढ़ेंगे, चाहे वो सिस्टम हो, एप्लीकेशन हो। उसके बाद आपकी जो क्रिप्टोग्राफी है, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग जो टर्म है, वो सारे टर्म को, इंटरनेट है, इंटरनेट की टर्मिनोलॉजीज है, कंप्यूटर नेटवर्क है, उन सारे चीज़ों को कवर करेंगे। और एएसआई में स्पेशल डेटाबेस और मेमोरी मैनेजमेंट के जो क्वेश्चन आते हैं उन सारे क्वेश्चन को कहीं ना कहीं हमने और जो कॉन्सेप्ट है उनको हमने मॉड्यूल में कवर किया है। अब बात करते हैं <clears throat> आपको इस बुक की कॉस्ट वाले मॉड्यूल में क्या-क्या चीज़ें मिलने वाली हैं। तो ये कंबाइंड आपका कोर्स है, ये सेपरेट भी है, जो अगर आप स्पेशल सेपरेट लेना चाहते हैं, जैसे आप CPCT के लिए स्पेशल लेना चाहते हैं, एएसआई के लिए सेपरेट लेना चाहते हैं, दोनों तरीके से लेने का इनके जो फीचर्स हैं एक बार उनको चेकआउट कर लेते हैं। अब ये जो कोर्स है आपका वीडियो प्लस पीडीएफ है, क्योंकि अकेला वीडियो से कुछ नहीं होगा, पीडीएफ से भी कुछ नहीं होगा, दोनों का कंबाइंड कोर्स बनाया है, दोनों कोर्स पढ़ना आपके लिए कंपलसरी होगा, ठीक है। <clears throat> सॉरी, चलिए सबसे पहले हम की जो फीचर्स हैं एक बार कोर्स के उनको चेकआउट कर लेते हैं। तो फीचर्स में फर्स्ट आपको जो वीडियोस क्लासेस मिलेंगी, प्री रिकॉर्डेड हमने कुछ क्लासेस बनाई हैं वो क्लासेस मिलेंगी। देन उसके बाद पीडीएफ नोट्स मिलेगा, लाइव डाउट सेशन रहेंगे, यानी प्री रिकॉर्डेड क्लासेस के बाद हर टॉपिक पर लाइव डाउट सेशन रहते हैं, वो डाउट सेशन रहेंगे, रिवीजन नोट्स रहेंगे जो एग्जाम टाइम पर रिवीजन में हेल्प करेंगे। सभी क्लासेस हिंदी मीडियम स्टूडेंट को ध्यान में रख के बनाई गई है। थ्योरी लेक्चर्स मिलेंगे, प्रीवियस पेपर का प्रॉपर सॉल्यूशन मिलेगा और टॉपिक वाइज आपके लाइव टेस्ट रहेंगे, topic wise full length mock test रहेंगे और साथ ही साथ में प्रैक्टिस टेस्ट भी मिलेंगे। प्रैक्टिस सेट पीडीएफ के फॉर्म में मिलेंगे, वीडियोस के फॉर्म में भी रखे हैं और आपको क्विज फॉर्म में देना है, जैसे आपको टॉपिक वाइज देना है तो वो भी आपको इस मॉड्यूल में मिलेगा। और फुल लेंथ मॉक टेस्ट रहेंगे, जैसे आपका CPCT का फुल लेंथ पेपर होता है उसका एक पेपर मिलेगा, एएसआई का भी मिलेगा, यानी कंप्लीट मॉड्यूल है। तो आप इसको कैसे इनरोल कर सकते हो, इसके लिए आपको अधिक जानकारी के लिए आप हमारे व्हाट्सएप, जो व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पे आप उस कांटेक्ट कर सकते हैं। आप उस पर कांटेक्ट करेंगे तो इसकी क्या प्राइस है, कैसे आपको एनरोल करना है, बुक की कॉस्ट में मिनिमम से मिनिमम कॉस्ट में हमने ये मॉड्यूल को लॉन्च किया है, क्योंकि ये एक विश्वव्यापी पैंडेमिक चल रहा है तो उसको ध्यान में रखते हुए जो हेल्प हमसे बन सकती है स्टूडेंट के लिए वो हम कहीं ना कहीं करने की कोशिश करेंगे। तो अगर यहाँ पे कोई पॉइंट आपको ए, डाउट में है जिस जो यहाँ पे वीडियो में कवर नहीं किया है तो उसके लिए आप जो व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पे दिख रहा है आप उस पर कांटेक्ट करिए, वहाँ पे आपको डिटेल में जो डाउट है उसका क्लियरेशन होगा। इसके अलावा व्हाट्सएप हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, कोर्स की लिंक भी दे दी है, तो वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन ये बुक की कॉस्ट का ऑफ़र आपको व्हाट्सएप से ही मिलेगा। आप सोचो लिंक से चले जाओ तो वहाँ पे कंप्लीट जो कोर्स की प्राइस है वही दिखेगी, लेकिन ऑफ़र प्राइस आपको व्हाट्सएप पर आना पड़ेगा, तभी आप इस कोर्स को बुक की कॉस्ट में इनरोल कर सकते हैं। ठीक है, चलिए, तो कोई भी डाउट हो तो आप व्हाट्सएप ज़रूर करना। अब हम आगे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक नए क्वेश्चन के साथ। Thank you, धन्यवाद, शुक्रिया।